देखिए, नाम बदल जाने से किसी का चरित्र नहीं बदल जाता। UPA के चरित्र से पूरा देश बहुत अच्छी तरीके से परिचित है। अब ये चाहे जो कुछ भी कर लें, इनका हश्र वही होना है जो 2014 में हुआ, जो 2019 में हुआ। और ये सही है कि UPA के कुकर्मों को छुपाने के लिए, दबाने के लिए ये नाम का सहारा ले रहे हैं। निरंतर संसद सत्र को किस तरह से बाधित कर रहे हैं, देश को किस तरह से गुमराह विपक्ष कर रहा है, ये आज पूरा देश देख रहा है। इसलिए इनको सजा तो जनता को देनी ही है और आगे भी जनता देगी। ये चाहे अपना नाम बदल लें, चाहे और कोई काम कर लें, कोई फर्क देश की जनता पर पड़ने वाला नहीं है। देश की जनता पूरी तरीके से मोदी जी के साथ है, भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
हरियाणा के नूह में रही है। इंटरनेट सेवाएँ बाधित कर दी गई हैं और वहीं जिले में धारा 144 लागू कर दी गई है, कर्फ्यू के भी आदेश।
कर्फ्यू वहाँ चल रहा है और वहाँ की सरकार ने फैसला किया है कि 5 अगस्त तक इंटरनेट की सेवाएँ पूरी तरीके से बंद रहेंगी। और हम स्वागत करना चाहते हैं हरियाणा की सरकार का। उन्होंने बहुत सख्ती के साथ उपद्रवियों उपद्रवियों से निपटने का वहाँ की सरकार ने काम किया है और आगे भी चाहे अपराधी कोई होगा, उसके साथ सरकार सख्त कदम उठाकर उनको दंडित करने का काम करेगी। इस तरह का बयान वहाँ के मुख्यमंत्री जी का आ रहा है। हम लोग समझते हैं कि जो लोग उपद्रव करने वाले हैं, जिनको शांति पसंद नहीं है, देश का विकास जिन लोगों को पसंद नहीं है, इस तरह की मानसिकता के लोग जब भी मौका मिलता है तो समाज में अशांति पैदा करने का प्रयास करते हैं। सरकार वहाँ पूरी तरीके से सक्षम है, कड़ी कार्रवाई सरकार वहाँ की कर रही है और ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति ना हो, इसके सारे उपाय वहाँ की सरकार उपाय भी कर रही है। सरकार ने अच्छा काम किया है और उपद्रवियों के साथ जो होना चाहिए वो सरकार वहाँ कर रही है।
केंद्र आज जब संसद में मुद्दा उठाया गया तो विपक्ष चर्चा से भाग रहा है। इस विपक्ष के इस व्यवहार से मैं बहुत दुखी हूँ।
नहीं, विपक्ष के पास कहने के लिए कुछ है नहीं।
उनकी मानसिकता और उनकी सोच का ये दोष है कि आज संसद सत्र पूरी तरीके से बाधित है। जनता की गाढ़ी कमाई को किस तरह से विपक्ष व्यर्थ कर रहा है, ये देश देख रहा है। पहले दिन से सरकार चर्चा कराने के लिए तैयार है। सरकार चाहती है कि देश इस बात को जाने कि वहां घटना कैसी हुई और आज मणिपुर की स्थिति क्या है, लेकिन विपक्ष ये नहीं चाहता। विपक्ष के पास कोई मुद्दा है नहीं। मणिपुर के सहारे अखबार में, खबरों में बने रहना विपक्ष का फैशन हो रहा हो गया है पिछले दो तीन महीना से, और उसी रास्ते पर विपक्ष चल रहा है। सरकार हमेशा चर्चा के लिए भी तैयार है, बार-बार सरकार आमंत्रित भी कर रही है, लेकिन मणिपुर के बहाने संसद को, सत्र को बाधित करना और देश की जनता को गुमराह करना, इस बात पर विपक्ष सिर्फ उसका बहाना लेकर सिर्फ विपक्ष अपनी राजनीति कर रहा है।
नौकरी के बदले जुड़े छह करोड़ रुपए से अधिक संपत्ति कुर्क की है।
एजेंसियां काम कर रही हैं, पहले भी की हैं, आज भी कर रही हैं और कल भी करेंगी। देश की संपत्ति को, जनता की संपत्ति को जिन लोगों ने डाका डालकर लूटने का काम किया है, आज मोदी जी की सरकार, उनकी एजेंसियां आज ऐसे लोगों को बेनकाब भी कर रही हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई भी कर रही हैं और आगे भी करती रहेंगी।
सीएम योगी आदित्यनाथ है कि सीएम योगी जानते हैं कि मुस्लिम पक्ष ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में एसएसआई सर्वेक्षण का विरोध किया और कुछ दिनों में फैसला भी आएगा, फिर भी उन्होंने इतना विवादित बयान दिया है।
नहीं, इसमें विवाद क्या है? सच्चाई कह दिया हमारे श्रद्धेय मुख्यमंत्री जी ने। हम लोग तो बनारस के रहने वाले हैं, काशी के रहने वाले हैं, और जो सबूत, जो प्रमाण वहां दिखाई दे रहे हैं और सदियों से हैं, उनको कोई छुपा थोड़ो सकता है। तो मुख्यमंत्री जी ने तो सही बात कह दी। अब इसमें किसी को अगर मिर्ची लग रही है तो लगे। माननीय न्यायालय के फैसले का हम लोग इंतजार कर रहे हैं। माननीय न्यायालय के फैसले का हमेशा सरकार ने सम्मान किया है, आगे भी करेंगे। अब तो वो समय आ रहा है जब दूध का दूध और पानी का पानी होगा, और किस तरह से भावनाओं और श्रद्धा पर किस तरह से हमला किसी जमाने में हुआ, वो भी चीजें सामने देश के आएंगी। और हम लोग फिर अपील करना चाहते हैं, मुस्लिम समाज से हम लोग अपील करना चाहते हैं कि सच्चाई को स्वीकार करना चाहिए और जनभावनाओं का आदर करना चाहिए। एक अच्छा रास्ता निकल सकता है, नहीं तो सम्मानित न्यायालय तो अपना काम कर रही है, आगे माननीय न्यायालय का जो आदेश होगा उसका पालन सरकार करेगी।